नमस्कार, आप देख रहे हैं Exam Tour. आपसे बता दें मेरे साथ अनुभव जी हैं और इससे पहले आप इनको देखिएगा कि बीपीएससी सेकेंड रैंक लाए थे और इस बार UPSC क्रैक कर लिए हैं, यानी कि इनके पास बीपीएससी और UPSC दोनों क्रैक करने का अनुभव है। जो भी विद्यार्थी न्यू कमर है या बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं या UPSC की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रणनीति बताएंगे, क्या स्ट्रेटजी होना चाहिए, इस पर चर्चा करेंगे। इसलिए वीडियो को देखिए। आपका स्वागत है Exam Tour में।
जी धन्यवाद।
सबसे पहले बहुत बहुत बधाई, शुभकामना आप।
जी thank you, thank you very much.
अ, जैसे एग्जाम जिस दिन होता है, एग्जाम और एग्जाम के एक दिन पहले बहुत ज्यादा विद्यार्थी के मन में प्रेशर आ जाता है, घबराहट आ जाता है, उसको कैसे मैनेज करना चाहिए? बहुत लोगों का कमेंट था ये।
अ, जी घबराहट को मैनेज कर, करने के लिए आप ये कर सकते हैं कि एग्ज़ाम के इन्वायरमेंट को आप कई बार पहले ही रिपीट कर सकते हैं रूम पे मॉक टेस्ट देकर। तो एग्ज़ाम के दिन जो आपको करना है उस चीज़ को आप कम से कम 20, 30, 50 बार अपने कमरे में ही रिपीट कर लें, तो उस दिन आपको कुछ ज़्यादा नया नहीं लगेगा। ऑब्वियसली थोड़ा बहुत प्रेशर एक्स्ट्रा होगा क्योंकि वो रियल एग्ज़ाम होगा, पर उसको काफ़ी आप मैनेज कर सकते हैं काफ़ी हद तक।
बहुत सारे विद्यार्थी का एक ये कमेंट था कि जैसे वो एग्जाम देने जाते हैं, एग्जाम के एक सप्ताह पहले होता है, दस दिन पहले होता है, कुछ लोग लगते हैं फोन कॉल करने, क्या होगा इस बार, कैसे होगा, मतलब थोड़ा सा वो प्रेशराइज हो जाते हैं, या अपने मम्मी पापा से भी बात करते हैं तो तैयारी बहुत अच्छा है, टेस्ट दे रहे हैं, अच्छा रैंक आ रहा है, लेकिन पता ना क्या होगा, थोड़ा सा फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं। इसके लिए क्या करना चाहिए?
जी, जो लोग प्रेशराइज करते हैं उनको ब्लॉक कर दीजिए, फ़ोन ऑफ कर लीजिए। और माता-पिता तो सबके ही रहते हैं, तो उनसे प्रेशराइज होने की ज़रूरत नहीं है, पर बाकी जो नेगेटिव लोग हैं उनसे दूर रहिए, फ़ोन स्विच ऑफ कर दीजिए, उनको ब्लॉक कर दीजिए और अपने ज़ोन में रहिए, अपनी स्ट्रैटेजी और अपने प्रिपरेशन पे भरोसा रखिए और पॉजिटिवली एग्ज़ाम दीजिए। वो बहुत ज़्यादा मैटर करता है, खास करके UPSC जैसे एग्ज़ाम में, क्योंकि छः-छः घंटे के पेपर होते हैं, तो आपका माइंडसेट बहुत ज़्यादा मैटर करता है। एक पेपर में थोड़े से मार्क्स खराब अगर होंगे तो आप लिस्ट से बाहर हो जाएंगे, तो बैलेंस बनाना काफ़ी ज़रूरी है इसमें।
जैसे UPSC का आपका कौन सा अटेम्प्ट था?
ये सेकंड अटेम्प्ट था मेरा।
बीपीएससी का फर्स्ट अटेम्प्ट आपका था?
हाँ जी, फर्स्ट अटेम्प्ट था।
फर्स्ट अटेम्प्ट में सेकंड रैंक लाए।
जी जी।
जैसे जो विद्यार्थी बार बार गिर जा रहे हैं, जिनका फर्स्ट बार होता है तो उनको तो थोड़ा सा उतना अनुभव नहीं होता, लेकिन बार बार कुछ कारण से गिर जा रहे हैं, जैसे प्रीलिम्स नहीं हो पाता है किसी का, इसके लिए क्या एक रणनीति बताइएगा, क्योंकि आप फर्स्ट अटेम्प्ट में बीपीएससी रैंकर बने हैं, उसमें भी रैंक टू लाए हैं, क्या रणनीति होना चाहिए विद्यार्थी?
जी जी जी, ये बिल्कुल मेडिकल साइंस जैसा है, जैसे कोई बीमार पड़ रहा है तो क्यों पड़ रहा है, तो उसके लिए एक्सरे करते हैं, स्कैन करते हैं, जो भी करते हैं। तो ये चीज़ आपका मार्कशीट आपको दिखाएगा कि कहाँ पे कमी है। किसी का जी एस वन में कम है, किसी का एस ए वीक एरिया है, किसी का इंटरव्यू वीक एरिया रह गया, तो उसके हिसाब से वो अपनी स्ट्रेटजी बनाए। और मान लीजिए उनका जी एस टू में कम मार्क्स है, उसकी वजह से सिलेक्शन नहीं हुआ, तो जी एस टू के टॉपर को ढूंढें, सबसे हाईएस्ट स्कोर किसने करा और उसकी स्ट्रेटजी देखें और उससे वो अच्छी चीज़ें लेने की कोशिश करें, जिसकी वजह से फाइंड आउट करे क्यों इसको ज़्यादा मार्क्स आया होगा। तो ऐसे हर इंसान को अपने हिसाब से बनाना चाहिए, क्योंकि हर इंसान का वीकनेस डिफरेंट होता है। तो सबसे पहले उसको पता लगाना चाहिए कि क्यों उनका सिलेक्शन नहीं हो रहा है, और ये वो चीज़ वो खुद ही कर सकते हैं और अपने किसी दोस्त की हेल्प ले सकते हैं, पर अपनी वीकनेस इंसान खुद ही जानता है, खुद ही फाइंड आउट कर सकता है सबसे अच्छे तरीके से।
जो अभ्यर्थी ट्वेल्थ पास हैं या ग्रेजुएशन कर चुके हैं, स्टार्ट करेंगे, उनके लिए प्रीलिम्स का क्या-क्या जरूरी बुक होना चाहिए, क्या-क्या आवश्यक बुक है, उसको लेकर क्या एक सूची बताइए।
जी, सबसे पहले वो सिलेबस डाउनलोड करें, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस रखें और जो स्टैंडर्ड बुक्स हैं लक्ष्मीकांत, ओल्ड एनसीईआरटी, स्पेक्ट्रम, उनको पढ़ें। जहाँ भी समझने में डिफिकल्टी हो, जैसे ज्योग्राफी में कोई टर्म है, कोई मानसून में कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही है, तो सब सीधा यूट्यूब पे डालो। उन पे इतने अच्छे अच्छे वीडियोस होते हैं, एनिमेशंस होते हैं, एक से एक टीचर्स उनमें फ्री में वो चीज़ कॉन्सेप्ट समझाते हैं। तो कॉन्सेप्चुअल चीज़ें वहाँ से समझें और फैक्चुअल चीज़ें वो बुक से प्रिपेयर करें और इससे वो अपना फाउंडेशन बनाएं, जिससे कि उनको सारे सब्जेक्ट से फेमिलियरिटी हो, सब कुछ उनको मोटा मोटा पता है, उसमें भले ही कोई टेक्निकल चीज़ नहीं पता होगी जिससे उनका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन गलत हो जाएगा, पर उस चीज़ की नॉलेज उनको होनी चाहिए। उसके बाद का वो जो स्टेज है और टेस्ट सीरीज दे के और बार बार उस चीज़ को पढ़ के वो चीज़ काफ़ी ईजी होता है। मेन जो फाउंडेशन बिल्डिंग है तो वो basic books, YouTube videos, Telegram पे कुछ फ्री रिसोर्सेज होते हैं, टॉपर के चैनल्स पे होते हैं, इन चीज़ों से उनको कवर करना चाहिए।
जैसे बार बार जो विद्यार्थी टेस्ट दे रहे हैं, टेस्ट में स्कोर नहीं बढ़ रहा है, इसके लिए क्या आप किए थे, क्या विद्यार्थी को करना?
जी, तो जी टेस्ट में स्कोर नहीं बढ़ रहा है, जैसे मान लीजिए मैंने इकोनॉमी का सेक्शनल टेस्ट दिया तो उसमें मेरे कम मार्क्स आ गए, तो फाइंड आउट करा किन एरियाज के क्वेश्चंस मैंने गलत करे, इन्फ्लेशन मेरा वीक एरिया है, बैंकिंग के क्वेश्चंस गलत हो रहे हैं, तो अपने नोट्स को दोबारा रिवाइज करा, नोट्स को कुछ अपडेट करा, कुछ टॉपर्स के नोट्स देखे इनके में क्या एक्स्ट्रा था, कुछ बुक्स को रेफर किए, कुछ कोचिंग के मटेरियल्स को रेफर किए। तो उस चीज़ में जब तक मैं बेटर नहीं हो गया तब तक उसमें मैं लगा रहा कि अभी इकोनॉमी में मेरे मार्क्स इंप्रूव होंगे तभी मैं नेक्स्ट चीज़ पे मूव करूंगा। तो ऐसे वो स्लोली बढ़े। इस बार मान लीजिए मैं फिफ्टी से सेवेंटीज में अपने इकोनॉमी के मार्क्स ले जाऊंगा, अगले आइटरेशन में घूम के आऊंगा तो उसको नाइन्टीज में ले जाऊंगा, और एक बार वो जब बढ़ जाता है तो फिर नीचे आने के चांसेस काफी कम हो जाते हैं।
बहुत विद्यार्थी होते हैं जैसे सात दिन का शेड्यूल बनाएंगे कि इस बार हिस्ट्री कर लेना है, अगला बार इकोनॉमिक्स कर लेना है या ज्योग्राफी करना है, इस टाइप से करके, क्या आप ऐसे करते थे या टोटल सिलेबस का एक रणनीति बनाना चाहिए?
जी, मैं सब्जेक्ट वाइज करता था। स्टार्टिंग में पढ़ते टाइम मैं दो सब्जेक्ट्स रखता था ताकि मैं बोर ना हूँ। तो जैसे मैंने पॉलिटी और ज्योग्राफी साथ में स्टार्ट कर दिया, तो सुबह मैं पॉलिटी तीन चार घंटे पढ़ूंगा, फिर दो तीन घंटा ज्योग्राफी पढ़ूंगा, फिर शाम में एक डेढ़ घंटा मैं ऑप्शनल भी पढ़ लूंगा। तो ऐसे मिक्स एंड मैच स्टार्टिंग के टाइम में मैं करता था। और जब प्रीलिम्स नज़दीक आ जाता था तो मैं फिफ्टी फिफ्टी में डिवाइड कर लेता था टाइम को। आधे टाइम मैं टॉपिक वाइज पढ़ता था, सेक्शनल टेस्ट देता था और बस उस सब्जेक्ट को पढ़ता था। इकोनॉमी दो दिन पढ़ूंगा फिर उसका सेक्शनल टेस्ट दूंगा, फिर दो दिन पॉलिटी पढ़ूंगा उसका सेक्शनल टेस्ट दूंगा, और एक दो राउंड ये चीज़ करने के बाद फुल टेस्ट पर मूव कर जाता था। और फुल टेस्ट के टाइम में जो भी वीक एरियाज हैं उनको पढ़ता रहता था और फुल टेस्ट देता था।
सेक्शनल टेस्ट देने के बाद यदि कोई फुल टेस्ट देते हैं, ज्यादा बेनिफिट होता है क्या?
इससे कि सेक्शनल टेस्ट के बहाने आप अपना पूरा सिलेबस रिवाइज कर लोगे और उसके बाद फुल टेस्ट में ज़्यादा कॉन्फिडेंस से जाओगे और मार्क्स भी बेटर स्कोर कर पाओगे। सेक्शनल टेस्ट एक एक्सक्यूज होगा आपको सारा सिलेबस रिवाइज करने में। डायरेक्ट आप फुल टेस्ट में जाओगे तो लगेगा कि कौन सा सब्जेक्ट पढ़ूं, कल मुझे फुल टेस्ट देना और एक दिन ही टाइम है तो सब कुछ तो पढ़ नहीं सकता हूँ, पॉलिटी इकोनॉमी, तो माइंड में आपके क्योस हो जाएगा। इसलिए शुरू में सेक्शनल टेस्ट दे तीस चालीस दिन और उसमें स्लोली अपना सिलेबस कवर कर ले, environment, polity, economy, science and tech, और उसके बाद उधर मूव करें।
जिसे आप कहीं कोचिंग क्लास किए थे या किसी सीनियर का सहयोग लिए थे या इसी तरीका से यूट्यूब या नेट वगैरह से तैयारी किए थे, आपका क्या था?
जी जी मैंने कोचिंग क्लास नहीं लिया था, कोचिंग का ये टेस्ट सीरीज के लिए करता था और सीनियर्स का मैंने डायरेक्टली फ़ोन पे या कॉन्टैक्ट्स के थ्रू हेल्प नहीं लिया था, लेकिन मैंने टॉपर्स चैनल का बहुत हेल्प लिया था। टॉपर पे जो टॉपर स्ट्रेटजी जो बताते हैं यूट्यूब पे, उनका और टॉपर्स चैनल का, उनका काफ़ी बड़ा रोल था मेरे प्रिपरेशन में।
जैसे आंसर राइटिंग सबसे बड़ा समस्या हो रहा है विद्यार्थी के साथ, वो चाहे कोई भी विद्यार्थी हो, प्रीलिम बीपीएससी वाले हो या UPSC वाले, उसको लिए उसके लिए आप क्या डेली करते थे आंसर राइटिंग या जब एग्जाम नजदीक आता था उसका क्या रणनीति था आपका?
जी, आंसर राइटिंग मैंने एक तीन चार महीने के फेज में स्टार्ट किया था, जिसमें मैं अपने मेंस के नोट्स बनाता था, पाँच दिन नोट्स बनाता था और एक दो दिन आंसर लिखता था, दस बारह क्वेश्चन एक दो दिन में लिख लेता था। और ऐसे करके मैंने अपना पूरा सिलेबस कवर किया, उसमें नोट्स भी बन गए और आंसर राइटिंग में काफ़ी कॉन्फिडेंस आ गया। तो उसके बाद जब एग्जाम नज़दीक आया तो टेस्ट सीरीज ले ली और फुल टेस्ट लिखने लग गया तीन तीन घंटे के। शुरू में थोड़ा टाइम लगता था पर स्लोली स्लोली, क्योंकि ऑलरेडी मैं लिख चुका था काफ़ी और मेरे नोट्स प्रिपेयर्ड थे, तो थोड़ा प्रोसेस ईजी हो गया।
आंसर राइटिंग को इफेक्टिव बनाने के लिए अंक अच्छा मिले, थोड़ा सा इफेक्टिव रहे, सुंदर दिखे, इसके लिए क्या करना चाहिए अभ्यर्थी को?
जी, तीन चार चीज़ है। सबसे इम्पोर्टेंट है कि क्वेश्चन के डिमांड को समझना, क्या पूछ रहा है वो बताना। उसके बाद है एक अच्छा सा इंट्रोडक्शन होना, डिमांड को डायरेक्टली हिट करना, आंसर्स में प्रिसाइज रहना, ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट्स देना और प्रिसाइज वे में जो क्वेश्चन में पूछा गया है, और वैल्यू एडिशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो आपको डिफ्रेंशिएट करेगा। ट्राई करें कि हर पॉइंट के नीचे एक एग्जाम्पल या एक कुछ कमिटी या जो भी वैल्यू एडिशन की चीज़ें होती हैं वो डालने की कोशिश करें। और ये काफ़ी डिफिकल्ट पार्ट होता है, पॉइंट के नीचे एग्जाम्पल नहीं आता है सबको याद, ऐसे सोच के लगता है कि ये काफ़ी ईजी होगा, पर हर पॉइंट के नीचे एक अच्छा सा एग्जाम्पल ढूंढ के लाना एक डिफिकल्ट प्रोसेस है। और मुझे लगता है काफ़ी टॉपर्स इसी के थ्रू अपना जीएस में मार्क्स इंप्रूव करते हैं ईयर ऑन ईयर।
अ, कई बार इंटरव्यू में देखा गया है कि विद्यार्थी ये कहते हैं कि आंसर राइटिंग हम किसी संस्थान में लिखे जितना अंक आता था उसी के इर्द गिर्द वहां भी मिल जाता है। तो आपका कितना आता था जब आप शुरुआत किए थे और जब अंतिम पड़ाव पर पहुंचे कहां तक स्कोर होने लगा?
जी जी मुझे इस चीज़ पर ट्रस्ट था। लोग जनरली नहीं करते हैं कि कोचिंग में कुछ भी कॉपी चेकिंग करते हैं, थोड़ा बहुत वेरी करता है, पर आपके पास और कोई रास्ता नहीं है जिससे आप चेक करा सकते हो। आपके अगर ऑलरेडी सेलेक्टेड कोई सीनियर है या उनसे चेक करा ले रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, पर बहुत कम लोगों को ये सुविधा प्राप्त होती है। तो सबसे ईजी माध्यम वही है कि आप कोचिंग में अपना आंसर चेक करा लो, और उसमें काफ़ी बच्चे देते भी हैं तो उसमें रैंक लिस्ट वगैरह आती है जिससे आप कंपटीशन फेस करते हो। तो मैं तो इस चीज़ में बिलीव करता था, और मेरे मार्क्स भी जैसे जिस तरह के कोचिंग में आते थे, दोनों अटेम्प्ट में काफ़ी सिमिलर मेरे आए हैं जीएस में मार्क्स, जो कोचिंग में जैसे आते थे उसी तरह के मेरे मार्क्स एक्चुअल एग्जाम में भी आए।
आंसर राइटिंग के लिए कोई बुक्स, कोई सोर्स, जैसे current affairs हो गया, इन सारे चीज को लेकर आप क्या बताइए?
जी, आंसर राइटिंग के लिए एक जो अच्छी चीज़ कर सकते हैं स्टूडेंट्स, न्यूज़पेपर का इस्तेमाल कर सकते हैं। न्यूज़पेपर के जो एडिटोरियल्स होते हैं उनमें से अच्छे इंट्रोडक्शन, कंक्लूजन, कुछ वैल्यू एडिशन मटेरियल निकाल के अपने नोट्स में रेगुलरली अपडेट करते रहें, और टॉपर के आंसर शीट जरूर देखते रहें, क्योंकि जिन्होंने ऑलरेडी टॉप किया है उन्होंने एक बेंचमार्क set किया है, तो उससे सीखने की कोशिश करेगी क्या एक्स्ट्रा वो कर रहे हैं।
करंट का बहुत रोल हो रहा है, प्रीलिम्स हो या मेंस हो या इंटरव्यू हो, इसको लेकर आपका क्या रणनीति था, विद्यार्थी को क्या सजेस्ट कीजिए?
जी, current affairs के लिए जी सबसे पहले नंबर वन सोर्स बताऊंगा मैं न्यूज़पेपर। लेकिन न्यूज़पेपर पढ़ना भी बहुत अपने में एक आर्ट है, वो आप तभी ढंग से पढ़ पाओगे जब आप सिलेबस समझ चुके हो, मेंस के आंसर्स लिख चुके हो, तभी आपको समझ में आएगा कि उसकी क्या चीज़ें यूज होती हैं और कैसे होती हैं। तो प्री और मेंस दोनों के लिए मैं न्यूज़पेपर को सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मानता हूँ। और जो ईयरली कंपाइलेशंस आती हैं, मैं मंथली वाले में बिलीव नहीं करता हूँ। अर्ली ईयरली जो कंपाइलेशंस होती हैं वो मैं पढ़ लेता था, पर काफ़ी कम टाइम उनको देता था, और बस इसलिए कि एक फियर ऑफ मिसिंग आउट ना हो, और वो काफ़ी कम टाइम लेता था।
किसका आप पढ़ते?
मैं विजन ias का पढ़ता था, उनका एक पीटी 365 आता है ईयरली, मैं उसको करता था और ज़्यादा टाइम नहीं देता था। एक सब्जेक्ट जैसे इन्वायरमेंट का आया तो मैं सुबह बैठूंगा और 6-7 घंटे में एक स्ट्रेच में उसको ख़त्म कर दूंगा, उसको अपने उससे अपने नोट्स बना लूंगा कुछ और अपने नोट्स में ऐड कर दूंगा।
आप दोनों इंटरव्यू दिए हैं, बीपीएससी का भी दिए, UPSC का दिए, चूंकि दोनों जगह आपका सिलेक्शन हुआ, दोनों के इंटरव्यू में कितना फर्क लगा आपको?
जी, थोड़ा बहुत फर्क था। बीपीएससी का जो इंटरव्यू था थोड़ा ज़्यादा इनफॉर्मल था और UPSC का इंटरव्यू थोड़ा फॉर्मल था उससे, जबकि दोनों ही कॉन्वर्सेशन जैसे थे, पर बीपीएससी में थोड़ा इनफॉर्मल इन्वायरमेंट था और UPSC में फॉर्मल था और क्वेश्चंस का लेवल थोड़ा ज़्यादा डिसेंट था, अच्छा था।
इंटरव्यू का कहीं तैयारी किए थे या केवल अपने से कर लिए थे?
जी, इंटरव्यू का खुद से ही किया था, एक बस मैंने मॉक दिया था, दिल्ली में गया था मैं तो एक कोचिंग इंस्टीट्यूट में बस मॉक दिया था, और जनरली तो लोग बहुत 8-10 मॉक्स देते हैं, पर मैंने एक ही दिया था। हालांकि मेरे इंटरव्यू में बहुत अच्छे मार्क्स तो नहीं है, पर डिसेंट एवरेज मार्क्स कह सकते हैं।
UPSC में आपके इंटरव्यू में कितना समय लिया गया, किस टाइप से क्वेश्चन कितना पूछा गया होगा, कुछ आइडिया लगभग?
जी, मुझसे आधा घंटा चला होगा इंटरव्यू, आधा घंटा चला था।
आधा घंटा।
अब डिपेंड करता है, वेरी करता है स्टूडेंट्स पे। मेरा इंटरव्यू मोस्टली टेक्निकल था और ज़्यादा लंबे क्वेश्चंस नहीं थे और एथिकल क्वेश्चंस या सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चंस नहीं थे। मेरा मेनली क्योंकि मैं टेक बैकग्राउंड से हूँ, इंजीनियरिंग कर रखा है, तो मेरे जो इंटरव्यू था वो साइंस, टेक्नोलॉजी और रिसर्च ओरिएंटेड था, इस तरह से। कुछ क्वेश्चंस हॉबी से भी थे, फिजिकल एक्सरसाइज जैसे मैंने हॉबी में लिख रखा था, तो उन्होंने पूछा था कि किस तरह का करते हो, क्या करते हो और कैसे और लोगों को अट्रैक्ट करें इसमें। तो वेरिंग था, कुछ बिहार के ऊपर भी कुछ क्वेश्चन था, तो वैसा रहा था।
एक सबसे बड़ा देखा जा रहा है UPSC का कुछ समय से, जैसे इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के जो विद्यार्थी हो या मेडिकल वाले जो हो, उनका बोलबाला ज्यादा हो जा रहा है। इसका क्या रीजन आपको देखने को मिल रहा है? आप क्या इस पर सहमत हैं?
जी, एक तो पहला रीजन है कि वो लोग ज़्यादा फॉर्म भरते हैं तो ऑब्वियसली ज़्यादा एग्जाम निकालेंगे, और क्योंकि साइंस बैकग्राउंड से जो होते हैं तो आर्ट्स, आर्ट्स का सब्जेक्ट ग्रास्प करना उनके लिए ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होता है। जैसे पॉलिटी है, इकोनॉमी है, वो एक साइंस का जो स्टूडेंट है वो इजीली समझ सकता है, पर एक आर्ट्स वाले स्टूडेंट को साइंस समझना रिलेटिवली डिफिकल्ट होगा। तो एक ये रीज़न है। और फिर काफ़ी लोग जो हैं वो कंपटीशन ऑलरेडी फेस कर चुके हैं, तो एक डिसिप्लिन होता है और एक एग्जाम देने का नैक होता है, तो ये रीज़न है। वैसे हर बैकग्राउंड के लोग ही निकालते हैं, पिछले दो साल से तो आर्ट्स के स्टूडेंट ही टॉप कर रहे हैं, आप देख रहे हो, तो वैसा कुछ नहीं है।
एक विद्यार्थी के मन में प्रश्न हो रहा है मीडियम को लेकर, हिंदी मीडियम से थोड़ा सा रिजल्ट गिर रहा है, इंग्लिश मीडियम में थोड़ा सा रिजल्ट आ रहा है विद्यार्थी का, ज्यादा मैक्सिमम देखा जा रहा है। आप भी इंग्लिश मीडियम से?
जी, मैं इंग्लिश मीडियम से।
क्या कारण, रीजन क्या आपको, चूंकि आप भी बहुत सारे विद्यार्थी से मिले होंगे जो सिलेक्टेड है, उनसे भी आपसे बातचीत होती हो, क्या रीजन लग रहा है हिंदी मीडियम का रिजल्ट गिरने का, कुछ कारण जो आप बता सकते?
जी, इसके पीछे मुझे ज़्यादा आइडिया नहीं है क्योंकि मैंने अ, मैं उधर रहा नहीं हूँ किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट वगैरह में, मैंने रूम से ही तैयारी की है और मेरे हिंदी मीडियम के कोई दोस्त भी नहीं रहे हैं, तो एग्जैक्टली मैं नहीं कह सकता हूँ कि क्यों गिर रहा है। पर रैंक लाते हैं हर साल, अभी इस साल भी शायद रैंक आया है टॉप हंड्रेड में हिंदी मीडियम से, तो ये होगा। और कुछ फॉर्म भी हिंदी मीडियम से मुझे लगता है कम लोग भरते हैं, मुझे एग्जैक्टली पर इसका आइडिया नहीं है इसका।
अभ्यर्थी को क्या संदेश दीजिएगा, आपका क्या संदेश होगा जो तैयारी कर ले कर रहे हैं UPSC हो या बीपीएससी का, उनके लिए?
जी, पहला तो बोलूँगा कि गिव अप नहीं करें, टाइम लगता है। जैसे पिछले साल मेरा भी मेंस नहीं हुआ था, तो लगा था कि अभी तो मेंस ही नहीं हुआ है, फिर इंटरव्यू के बाद तो थोड़ा सा डिमोटिवेशन आता है, पर फिर ऐसे आप करते रहते हो ना तो हो जाता है थोड़े टाइम बाद। तो आपको गिव अप नहीं करना है, लगे रहना है। और बहुत से ऐसे एग्जाम्पल्स हैं, तरह तरह के टॉपर्स हैं, किसी का प्री नहीं हो रहा है, किसी का मेंस नहीं हो रहा है, रैंक वन ही ले आते हैं अगली बार। तो गिव अप नहीं करना है और हार्ड वर्क के साथ स्मार्ट वर्क भी करना है, सिर्फ हार्ड वर्क नहीं करते रहना है। एग्जाम को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। UPSC इंडिया का सबसे टफेस्ट एग्जाम माना जाता है, तो इसको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, बस ऐसे ही लगे नहीं रहें, बस यूट्यूब को देख के ऐसे ही फेक इंस्पिरेशन में ना रहें, एग्जाम को समझें और उसको सीरियसली लें और फिर एक सही डायरेक्शन में हार्डवर्क करें और लगातार रियलिटी चेक्स लेते रहें, हवा में नहीं रहें कि मेरा सही प्रिपरेशन है या मैं निकाल लूंगा। टेस्ट दे दो आपको, जब थोड़ा लगे कि आप ज़्यादा अच्छा पढ़ रहे हो तो किसी कोचिंग में या रूम पे ही बैठ के एक टेस्ट लगा लो और देखो कि आ रहा है वैसा मार्क्स जितना आप सोच रहे हो दिमाग में। तो इससे आप ग्राउंडेड रहोगे और आपकी प्रिपरेशन काफ़ी अच्छी होगी।
एक समस्या है जब एज होता है बीपीएससी तैयारी करें, UPSC या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करें, तैयारी बहुत अधिक फोकस मांग, मांगता है। यदि फोकस दीजिएगा तो रिजल्ट होगा, नहीं फोकस करिएगा। बच्चे क्या होते हैं, एक तो नेट का जमाना है उस पर या प्रेम वगैरह में बहक जा रहे हैं, इस पर आपका क्या सुझाव होगा अभ्यर्थी लोग?
जी, वो तो पहले उनको ही डिसाइड करना होगा, डिसिप्लिन बहुत ज़रूरी है।
दोनों जगह फोकस चाहिए।
हाँ, दोनों जगह फोकस पता नहीं कुछ कर लेते होंगे, मैं तो नहीं कर सकता हूँ।
जी।
तो अपनी प्रायोरिटी डिसाइड कर लें उनको क्या करना है। अगर नेट चलाना है तो नेट चलाएं या पढ़ना है तो पढ़ लें। और बहुत ज़्यादा लंबा नहीं होता है, आप UPSC का एग्ज़ाम दे के 2-3 महीना खूब ये सब कर लीजिए, फिर से लग जाइए। जैसे अभी सितंबर में एग्ज़ाम खत्म हो जाता है, उसके बाद आप जनवरी फरवरी तक आराम कर सकते हैं, उसके बाद फिर से अगले अटेम्प्ट में लगिए अगर आपका नहीं हो रहा है तो।